नमस्कार, स्वागत है आप सभी का करंट अफेयर्स रिवीजन सीरीज में। आज ये छठा वीडियो है जिसमें आज हम लोग स्पोर्ट्स से रिलेटेड जितना भी करंट अफेयर्स इंपॉर्टेंट है लास्ट थ्री फोर मंथ का, उसको इसमें कवर करेंगे। तो बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है, इसको पूरा देखिएगा। शुरू करते हैं। हमारा पहला फैक्ट है कि कैमरन वाइट के बारे में। ऑस्ट्रेलिया के ऑलराउंडर कैमरन वाइट ने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास लेने की घोषणा की है। उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के लिए चार टेस्ट मैच सहित इक्यानवे वनडे मैच और सैंतालीस टी ट्वेंटी मैच खेले हैं। महिला ब्रिटिश ओपन 2020 का खिताब किसको मिला है? तो जर्मनी की गोल्फर सोनिया पोपोव ने महिला ब्रिटिश ओपन 2020 का खिताब जीत लिया है। मेन आपको जो है विजेता का नाम याद रखना है, जो सबसे महत्वपूर्ण एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। उन्होंने यह खिताब थाईलैंड की जैस्मीन सुवानपुरा को हराकर जीता। सोफिया एलपीजीए टूर का खिताब जीतने वाली जर्मनी की पहली महिला गोल्फर बन गई हैं। नेक्स्ट अपडेट देखते हैं, ई U E F A Champions League उन्नीस बीस का खिताब। तो जर्मनी के फुटबॉल क्लब बायर्न म्यूनिख ने U E F A Champions League 2019-20 का खिताब जीत लिया है। बायर्न म्यूनिख ने यह खिताब फ्रांस के पेरिस सेंट जर्मेन को एक जीरो से हराकर जीता। चैंपियंस लीग के इतिहास में एक सीजन में सभी 11 मैच जीतकर चैंपियन बनने वाली बायर्न म्यूनिख पहला क्लब है। बायर्न म्यूनिख का यह छठवां यूरोपीय चैंपियंस लीग खिताब है। अगला अपडेट देखते हैं, पोलैमी घटक। टेबल टेनिस खिलाड़ी पोलैमी घटक ने संन्यास की अभी हाल ही में घोषणा कर दी है। उन्होंने 2006 के राष्ट्रमंडल खेलों और 2000 और 2008 के बीच कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप्स में भारत का प्रतिनिधित्व किया था। अगला अपडेट जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, टेस्ट क्रिकेट में 600 विकेट लेने वाले पहले तेज गेंदबाज कौन बन गए हैं? तो इंग्लैंड के जेम्स एंडरसन टेस्ट क्रिकेट में 600 विकेट लेने वाले पहले तेज गेंदबाज बन गए हैं। पाकिस्तान के खिलाफ खेले गए एक मैच में अजहर अली को आउट करने के बाद उन्होंने यह उपलब्धि हासिल की। वह अब तीन स्पिनरों मुथैया मुरलीधरन, शेन वार्न और अनिल कुंबले के बाद 600 टेस्ट विकेट लेने वाले चौथे गेंदबाज बन गए। एक और संन्यास की घोषणा हुई है जो कि ब्रायन बंधुओं ने यानी ब्रायन ब्रदर्स ने की है। तो ब्रायन ब्रदर्स कौन है? एक का नाम है बॉब ब्रायन और दूसरे हैं माइक ब्रायन। टेनिस में पुरुष डबल्स की सबसे सफल जोड़ी ब्रायन बंधु बॉब ब्रायन और माइकल ब्रायन ने संन्यास लेने की घोषणा की है। उन्होंने 2012 में लंदन ओलंपिक में स्वर्ण पदक भी जीता था। माइक ब्रायन ने अपने भाई से अलग दो और ग्रैंड स्लैम भी जीते हैं।
टी ट्वेंटी क्रिकेट में 500 विकेट लेकर इतिहास रचा किस क्रिकेटर ने? तो वेस्टइंडीज के ऑलराउंडर खिलाड़ी ड्वैन ब्रावो ने टी ट्वेंटी क्रिकेट में 500 विकेट लेकर इतिहास रचा और ऐसा करने वाले वे पहले गेंदबाज बन गए हैं। इसलिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है जो आपसे पूछा जा सकता है। कैरेबियाई प्रीमियर लीग में त्रिनबागो नाइट राइडर्स की ओर से खेल रहे ब्रावो ने सेंट लूसिया जोक्स के खिलाफ मैच में रिकॉर्ड बनाया। टी ट्वेंटी क्रिकेट में दूसरे नंबर पर श्रीलंका के गेंदबाज लसित मलिंगा हैं, जिन्होंने 390 विकेट लिए हैं अभी तक, और तीसरे स्थान पर सुनील नरेन हैं, जिन्होंने तीन सौ तिरासी विकेट लिए हैं। अगला अपडेट जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की राशि, तो इसको बढ़ा दिया गया है। भारत सरकार द्वारा राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की राशि को 7.5 लाख से बढ़ाकर 25 लाख कर दिया गया। ये घोषणा राष्ट्रीय खेल दिवस के अवसर पर की गई। ये राशि अंतिम बार 2008 में बढ़ाई गई थी। अर्जुन पुरस्कार की राशि 5 लाख रुपए से बढ़ाकर 15 लाख कर दी गई है और द्रोणाचार्य लाइफ टाइम पुरस्कार में 5 लाख रुपए से 15 लाख रुपए, द्रोणाचार्य रेगुलर पुरस्कार और ध्यानचंद पुरस्कार में भी राशि 5 लाख से बढ़ाकर 10 लाख रुपए कर दी गई है। एफ I D E online शतरंज प्रतियोगिता, तो भारत एवं रूस दोनों संयुक्त रूप से फाइड ऑनलाइन शतरंज प्रतियोगिता के विजेता बने हैं। कोरोना महामारी के कारण पहली बार फिडे ऑनलाइन शतरंज ओलंपियाड आयोजित किया गया था। ये शतरंज की सबसे बड़ी चैंपियनशिप प्रतियोगिता है और इस ऑनलाइन टूर्नामेंट में एक देशों ने भाग लिया था। F one Belgium Grand Prix 2020, तो मर्सिडीज़ के ड्राइवर लुइस हैमिल्टन जो कि ब्रिटेन के हैं, इन्होंने Formula One Belgium Grand Prix 2020 जीत ली है और इस सीजन की यह उनकी पांचवी जीत थी। वाल्टेरी बोटास जो कि मर्सिडीज़ के हैं, फिनलैंड मर्सिडीज़ टीम से फिनलैंड के हैं, और मैक्स वेरस्टपेन जो रेडबुल की टीम से हैं और नीदरलैंड के हैं, ने क्रमशः दूसरे और तीसरे स्थान पर रहे हैं। तो आपको मुख्य रूप से जो है विजेता के नाम याद रखना है कि लुइस हैमिल्टन ने ये प्रतियोगिता जीती है। Western and Southern Open ATP tennis tournament का खिताब सर्बिया के नोवाक जोकोविच ने Western and Southern Open ATP tennis tournament का खिताब जीत लिया है। उन्होंने फाइनल में कनाडा के मिलोस राओनिक को को हराया और ये उनका करिवा करियर का जो है अस्सीवां टाइटल था। आयका ताकाहाशी, ये भी एक जो है ओलंपिक चैंपियन बैडमिंटन खिलाड़ी हैं जिन्होंने हाल ही में संन्यास की घोषणा कर दी है और ये जापानी खिलाड़ी हैं। इन्होंने 2016 में रियो ओलंपिक के युगल वर्ग में स्वर्ण पदक जीता था। अगला अपडेट देखते हैं, आईपीएल का आधिकारिक पार्टनर किसको बनाया गया है? तो ऑनलाइन एजुकेशन प्लेटफॉर्म अनअकैडमी को आईपीएल यानी इंडियन प्रीमियर लीग का आधिकारिक पार्टनर चुना गया है। अनअकैडमी को तीन वर्ष के लिए यानी 2020 से लेकर 2022 तक के लिए आधिकारिक पार्टनर या ऑफिशियल पार्टनर चुना गया है।
अगला अपडेट 20 नए खेलों को सरकारी नौकरी हेतु एथलीट कोटे में शामिल किया गया। तो ये नए खेल कौन से हैं? बहुत सा लंबी लिस्ट है तो पूरी लिस्ट याद करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको यह पता होना चाहिए कि 20 नए खेल ऐड कर दिए गए हैं और अब जो है 43 से बढ़कर जो है तिरसठ खेल ऐसे हो गए हैं जिनके प्रतिभाशाली खिलाड़ियों को सेवाओं में नियुक्ति की जा सकेगी। नेक्स्ट अपडेट देखते हैं, अड़तालीसवां वार्षिक विश्व ओपन शतरंज टूर्नामेंट जो कि ऑनलाइन हुआ। तो भारत के ग्रैंड मास्टर तमिलनाडु के पी इनियन ने अड़तालीसवां वार्षिक विश्व ओपन शतरंज टूर्नामेंट ऑनलाइन जीत लिया। उन्होंने संभावित नौ में से 7.5 अंक जुटाए और वे छः जीत और तीन ड्रा के साथ शीर्ष पर रहे। यौन ने खिताब जीतने के लिए जॉर्जिया के grand master Baadur Jobava, Sam Sevian, America के सर्गेई एरेनबर्ग और यूक्रेन के निजिक इलिया जैसे ग्रैंड मास्टर्स को हराया। अगला अपडेट देखते हैं, S B O top sports book brand के पहले क्रिकेट एम्बेसडर कौन बने हैं? तो वेस्ट इंडीज के खिलाड़ी Dwayne Bravo S B O top sports book brand के पहले क्रिकेट एम्बेसडर बनाए गए हैं। एस बी ओ टॉप क्या है? ये एक वैश्विक ऑनलाइन बैटिंग बैटिंग प्लेटफॉर्म है जो अपने ग्राहकों को डेस्कटॉप एवं मोबाइल दोनों पर अपने उत्पाद जैसे game, live casino, slot game, e gaming आदि अनुभव देने का प्रयास करता है और ये Isle of Man betting group Selton Manx के द्वारा संचालित किया जाता है। अगला update, F one Italian Grand Prix 2020 किसने जीता है? तो ये जीता है पियरे गैसली ने, जो कि स्क्रेडिया अल्फ्रेटी फ्रांस के हैं और इन्होंने इटली के आर्टोड्रोमो नॉजिलेनो मोंजा को में आयोजित Formula One Italian Grand Prix 2020 का खिताब जीत लिया है। नेक्स्ट अपडेट देखते हैं। अगला अपडेट देखते हैं, दिग्गज खिलाड़ी को लाइन जज पर गेंद मारने के कारण अमेरिकी ओपन से बाहर किया गया। किसको बाहर किया गया? नोवाक जोकोविच को। इन्होंने लाइन जज पर गेंद फेंका था और जिसके कारण उनको बाहर कर दिया था। उन्होंने गुस्स इन्होंने गुस्से से बेसलाइन से अपने पीछे गेंद मारी, पर गलती से गेंद सीधे महिला लाइन जज के गर्दन पर जा लगी। नेक्स्ट अपडेट देखते हैं, पाँच मिलियन इंस्टाग्राम फॉलोअर का आंकड़ा छूने वाली पहली आईपीएल टीम कौन सी बन गई है? Mumbai Indians. Mumbai Indians IPL team five million Instagram follower का आंकड़ा छूने वाली पहली आईपीएल टीम बन गई है। चेन्नई सुपर किंग्स की टीम दूसरे स्थान पर, जिसके 4.8 मिलियन इंस्टाग्राम फॉलोअर हैं, और विराट कोहली की रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु 4 मिलियन फॉलोअर्स के साथ तीसरे पायदान पर है। अगला अपडेट देखते हैं, 100 अंतर्राष्ट्रीय गोल का आंकड़ा पार किसने किया? क्रिस्टियानो रोनाल्डो, जो कि पुर्तगाली प्लेयर हैं। पुर्तगाल और स्वीडन के बीच खेले गए मैच में 100 अंतर्राष्ट्रीय गोल करने का उन्होंने आंकड़ा पार कर लिया है। उनसे पहले ईरान के अली देई ऐसा कर चुके हैं, जिन्होंने 109 अंतर्राष्ट्रीय गोल किए हैं।
अगला update, sports gaming platform players G pot का ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया गया है? तो क्रिकेटर स्मृति मंधाना एवं भुवनेश्वर कुमार को fantasy sports gaming platform players G pot का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। Fantasy sports gaming platform players Gpot एक स्पोर्ट्स गेमिंग ऐप है जो यूजर्स को फैंटेसी क्रिकेट खेलने में सक्षम बनाता है। अगला अपडेट देखते हैं, विश्व वुशु चैंपियन। वुशु जो एक मार्शल आर्ट है, तो वुशु चैंपियन में जो है किसने जीता? भारतीय पुलिस अधिकारी पूनम खत्री को वर्ल्ड वुशु चैंपियनशिप में उनको विश्व चैंपियनशिप का खिताब दिया गया। यह खिताब उन्होंने उन्हें पिछले वर्ष वुशु विश्व चैंपियनशिप में जीते रजत पदक के गोल्ड में परिवर्तित होने के बाद दिया गया। पूनम महिलाओं के 75 किलोग्राम वर्ग में ईरानी प्रतिद्वंदी मरियम से हार गई थी और हाल ही में मरियम का जब डोप टेस्ट फेल हो गया तो पूनम खत्री का जो रजत पदक था वो स्वर्ण पदक में बदल गया। अगला अपडेट देखते हैं, यूएस ओपन 2020 का महिला एकल खिताब। तो जापान की नाओमी ओसाका ने बेलारूस की विक्टोरिया अजारेंका को हराकर यूएस ओपन 2020 का महिला एकल का खिताब दूसरी बार जीत लिया है। विश्व की चौथे नंबर की खिलाड़ी नाओमी ओसाका का ये तीसरा ग्रैंड स्लैम है। इससे पहले उन्होंने 2018 में यूएस ओपन और 2019 में ऑस्ट्रेलियन ओपन का खिताब जीता था। अगला अपडेट, पुरुष एकल वर्ग में यूएस ओपन का खिताब देख लेते हैं। तो ऑस्ट्रेलिया के डोमिनिक थियम ने अलेक्जेंडर ज्वेरेव को हराकर पुलिस पुरुष एकल वर्ग का यूएस ओपन 2020 खिताब जीत लिया है और ये उनका पहला ग्रैंड स्लैम है। वह यूएस ओपन के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ है जब कोई खिलाड़ी फाइनल में पहले दो सेट हारने के बाद खिताब जीत पाया हो। अगला अपडेट देखते हैं, Tuscan grand prix 2020। Lewis Hamilton जो कि मर्सिडीज रेसर हैं, ग्रेट ब्रिटेन के हैं, इन्होंने इटली के मुगेलो सर्किट में आयोजित formula one Tuscan grand prix 2020 जीत लिया है। यह इस सीजन में उनकी छठवीं जीत है और ये उनकी कैरियर की जो है नब्बेवीं जीत। इस रेस में वाल्टेरी बोटास जो कि मर्सिडीज़ के हैं, फिनलैंड के प्लेयर हैं, दूसरे स्थान पर रहे और अलेक्जेंडर एल्बॉन जो कि रेडबुल टीम के हैं और थाईलैंड से हैं, तीसरे स्थान पर रहे। अगला अपडेट महत्वपूर्ण है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। पेटीएम फर्स्ट गेम के ब्रांड एम्बेसडर कौन बनाए गए हैं? तो पेटीएम फर्स्ट ने सचिन तेंदुलकर को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। पेटीएम 2022 तक आईपीएल का आधिकारिक साझेदार है और भारतीय क्रिकेट का जो है टाइटल प्रायोजक रहा है।
अगला अपडेट देखते हैं, ऑनलाइन पोकर प्लेटफॉर्म नाइन स्टैक्स ने ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया है? सुरेश रैना को। सुरेश रैना को पोकर प्लेटफॉर्म नाइन स्टैक्स ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। नेक्स्ट अपडेट देखते हैं, अरमांड डुप्लांटिस। स्वीडन के अरमांड डुप्लांटिस ने पोल वॉल्ट में 26 वर्ष अपना पुराना रिकॉर्ड तोड़ दिया है। उन्होंने रोम में गोल्डन गाला पियत्रे मोनिका मीट में दूसरे प्रयास में 6 मीटर 15 सेंटीमीटर की कूद लगाकर सरगेई बुबाका का 6 मीटर 14 सेंटीमीटर का रिकॉर्ड तोड़ा, जो उन्होंने जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे में बनाया था। फेड कप का नाम बदल गया, तो सबसे पहला प्रश्न है कि फेड कप कहाँ पर दिया जाता है, तो ये टेनिस में दिया जाता है। तो टेनिस के फेड का कप का नाम बदलकर अमेरिका की महान महिला टेनिस खिलाड़ी बिली जीन किंग के नाम पर कर दिया गया है। यह नाम परिवर्तन उन्हें सम्मान देने के लिए किया गया है। यह पहला बड़ा वैश्विक टीम टूर्नामेंट होगा जो कि महिला के नाम पर होगा। फेड कप महिलाओं का एक बड़ा अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंट है। इसकी शुरुआत 1963 में हुई थी। अगला अपडेट देखते हैं, पुरुष, पुरुष एकल वर्ग में इटालियन ओपन 2020 का खिताब किसने जीता है? तो ये भी जीता है नोवाक जोकोविक ने, जो कि सर्बियन प्लेयर हैं। इन्होंने इटालियन ओपन 2020 का खिताब जीत लिया है। अगला अपडेट, महिला एकल वर्ग का इटालियन ओपन किसने जीता है? ये रोमानिया की सिमोना हॉलेप ने जीता है। इतना सफिशियंट है, रोमानिया की सिमोना हॉलेप ने इटालियन ओपन 2020 महिला वर्ग का खिताब जीता है सिंगल्स में। अगला देखते हैं, एडवेंचर खेल गतिविधियों को बढ़ावा देने के लिए एक समझौता हुआ है, किसके किसके मध्य? भारत तिब्बत सीमा पुलिस, जिसको आईटीबीपी कहते हैं शॉर्ट में, इसने उत्तराखंड पर्यटन विकास बोर्ड के साथ एडवेंचर खेल गतिविधियों को बढ़ावा देने के लिए समझौता किया है। इसके तहत विभाग के साथ आईटीबीपी अब टिहरी झील स्थित राजीव गांधी स्पोर्ट्स एकेडमी में land based adventure centre, water based adventure centre, aero based adventure centre जैसे साहसिक खेल गतिविधियों के निर्माण पर काम करेगा। अगला अपडेट, डॉक्टर गिरिजा शंकर मुंगाली। तो डॉक्टर गिरिजा शंकर मुंगाली को एशियाई फुटबॉल परिसंघ यानी एएफसी का टास्क फोर्स का सदस्य नियुक्त किया गया है और वे इस टास्क फोर्स में 2023 तक रहेंगे। वर्तमान में वे अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के की क्लब लाइसेंसिंग समिति के अध्यक्ष हैं। Next update, Ashleigh Barty. Ashleigh Barty Australia की महिला टेनिस संघ की खिलाड़ी और पूर्व क्रिकेट खिलाड़ी हैं। हाल ही में उन्होंने ब्रुक वाटर गोल्फ क्लब महिला चैंपियनशिप जीती है। नेक्स्ट अपडेट देखते हैं, विश्व स्तरीय दिव्यांग खेल केंद्र का शिलान्यास कहाँ पर हुआ? तो ग्वालियर में, यानी मध्य प्रदेश के ग्वालियर में विश्व स्तरीय दिव्यांग खेल केंद्र का शिलान्यास किया गया। सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय के डीईपीडब्ल्यूडी विभाग द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इसका शिलान्यास किया गया। अगला अपडेट, सबसे सफल T twenty wicket keeper Australia की क्रिकेटर एलिसा हीली महेंद्र सिंह धोनी को पछाड़कर सबसे सफल T twenty I wicket keeper बन गई हैं। उन्होंने न्यूजीलैंड के खिलाफ तीन मैचों की सीरीज के दूसरे मुकाबले में ये उपलब्धि हासिल की। ब्रिस्बेन के एलन बॉर्डर फील्ड पर हीली ने अपने नाम बानवा डिसमिसल दर्ज किया और महेंद्र सिंह धोनी के नाम पर अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी क्रिकेट में इक्यानवे डिसमिसल दर्ज हैं। नेक्स्ट अपडेट, अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के वर्ष 2019-20 के सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर किसको चुना गया है? तो गुरप्रीत सिंह एवं संजू को अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के 19-20 का सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर घोषित किया गया है। गुरप्रीत का यह पहला पुरस्कार है। वे अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के प्लेयर ऑफ द ईयर बनने वाले दूसरे गोलकीपर हैं। संजू राष्ट्रीय महिला टीम की मिडफील्डर हैं और रतनबाला देवी को 19-20 emerging women's footballer of the year के लिए चुना गया है। नेक्स्ट अपडेट देखते हैं, रूसी ग्रैंड प्रिक्स 2020 का खिताब किसने जीता है? वॉल्टेरी बोटास ने, जो कि मर्सिडीज के चालक हैं और फिनलैंड के खिलाड़ी हैं। इन्होंने रूस के सोची ऑटोड्रोम में आयोजित formula one Russian grand prix 2020 का खिताब जीत लिया है। अगला अपडेट, पांचवी अंतर्राष्ट्रीय ऑनलाइन निशानेबाजी प्रतियोगिता का 10 मीटर एयर राइफल प्रतियोगिता किसने जीती है? विष्णु शिवराज पांडियन ने पांचवी अंतर्राष्ट्रीय ऑनलाइन निशानेबाजी प्रतियोगिता की 10 मीटर एयर राइफल प्रतियोगिता को जीता है। फ्रांस के एटिनियरे जेरमॉन्ड दूसरे और ऑस्ट्रिया के मार्टिन स्ट्रैम्फ तीसरे स्थान पर रहे हैं। नेक्स्ट अपडेट, आईपीएल के सबसे ज़्यादा मैच खेलने वाले खिलाड़ी कौन बन गए हैं? महेंद्र सिंह धोनी। महेंद्र सिंह धोनी आईपीएल के सबसे ज़्यादा मैच खेलने वाले खिलाड़ी बन गए हैं। महेंद्र सिंह धोनी ने अब तक आईपीएल में एक सौ चौरानवे मैच खेले हैं। इस मैच से पहले सुरेश रैना और एम एस धोनी ने की जो है बराबरी थी एक सौ तिरानवे, एक सौ तिरानवे मैचों की। सुरेश रैना के बाद रोहित शर्मा ने एक सौ बानवे मैच खेले हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा जो है महेंद्र सिंह धोनी ने खेले हैं। आईसीसी टी ट्वेंटी रैंकिंग, भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने आईसीसी टी ट्वेंटी रैंकिंग में न्यूजीलैंड को पीछे छोड़ते हुए अब अपना स्थान कौन सा बना लिया है? तीसरा स्थान बना लिया है। टी ट्वेंटी रैंकिंग में ऑस्ट्रेलिया दो सौ इक्यानवे अंक, इंग्लैंड 280 पहले दो स्थानों पे है, यानी टॉप पर जो है ऑस्ट्रेलिया है, दूसरे नंबर पर इंग्लैंड है और तीसरे नंबर पर भारत है। इस वर्ष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के फाइनल में पहुंचने वाला भारत 270 अंक के साथ तीसरे स्थान पर है, जो कि न्यूजीलैंड के 269 के एक अंक आगे है।
आगे देखते हैं, टी ट्वेंटी में 9000 रन बनाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के कप्तान विराट कोहली टी ट्वेंटी में 9000 रन बनाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी बन गए हैं। Virat Kohli T twenty cricket के 9000 रन पूरे करने वाले सातवें बल्लेबाज हैं। इससे पहले भी लोगों ने किया है, जिसका विवरण यहाँ पर दिया हुआ है। आगे बढ़ते हैं, पुरुष एकल वर्ग का फ्रेंच ओपन 2020 महत्वपूर्ण है। फ्रेंच ओपन कई बार पूछा भी जा चुका है। तो फ्रेंच ओपन किसने जीता है? राफेल नडाल ने, जो कि स्पेन के हैं। इन्होंने पुरुष एकल वर्ग का फ्रेंच ओपन 2020 खिताब जीत लिया है और नोवाक जोकोविच को इन्होंने इसमें हराया है। राफेल नडाल का ये तेरहवां फ्रेंच ओपन फुटबॉल एकल खिताब है और बीसवां ग्रैंड स्लैम है ये। आगे चलते हैं, महिला एकल वर्ग का फ्रेंच ओपन 2020, फ्रेंच ओपन में ही महिला का जो है जीता है ईगा स्वोटेक, जो कि पोलैंड की हैं। इन्होंने महिला एकल वर्ग का फ्रेंच ओपन 2020 खिताब जीत लिया है। इन्होंने यूएसए की सोफिया केनिन को हराया है। आगे बढ़ते हैं, भारत के पहले घरेलू पेशेवर बैडमिंटन ब्रांड ट्रांसफॉर्म के लिए ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया गया है? तो कॉमन गेम वेल्थ गेम्स में बैडमिंटन में पदक जीतने वाले चेतन आनंद को भारत के पहले घरेलू पेशेवर बैडमिंटन ब्रांड, जिसका नाम है ट्रांसफॉर्म, को आप ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। आगे देखते हैं, ईफेल ग्रैंड प्रिक्स 2020 का खिताब। लुइस हैमिल्टन ने ईफेल ग्रैंड प्रिक्स 2020 का खिताब जीत लिया है। इस रेस का आयोजन जर्मनी के नूरबर्ग में नूरब्रंगिंग में किया गया था। नेक्स्ट अपडेट, आईपीएल में एक ही टीम से 200 टी ट्वेंटी खेलने वाले विश्व के पहले खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो एक ही टीम से 200 टी ट्वेंटी मैच खेला है विराट कोहली ने। विराट कोहली आईपीएल में एक ही टीम से 200 टी ट्वेंटी खेलने वाले विश्व के पहले खिलाड़ी बन गए हैं और वे रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के कप्तान हैं। अगला अपडेट, महिला एकल बैडमिंटन का डेनमार्क ओपन 2020 का खिताब किसने जीता है? तो जापान की पूर्व विश्व चैंपियन नोजोमी ओकुहारा ने एकल बैडमिंटन का डेनमार्क ओपन 2020 जीत लिया है। उन्होंने यह खिताब तीन बार की विश्व चैंपियन कैरोलिन मरीन को हराकर जीता है। आगे देखते हैं, पुरुष एकल बैडमिंटन का डेनमार्क ओपन 2020। तो डेनमार्क के एंडर्स एंटोनसेन ने एकल बैडमिंटन डेनमार्क ओपन 2020 का खिताब जीता। उन्होंने डेनमार्क के ही रैसमस जैमके को हराकर ये खिताब जीता है। तेज गेंदबाज उमर गुल ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा की गई है। उमर गुल कहाँ के क्रिकेटर हैं? पाकिस्तान के। पाकिस्तान के तेज गेंदबाज उमर गुल ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा की है। उन्होंने अपना आखिरी एक दिवसीय मैच पाकिस्तान के लिए 2016 में खेला था। वे नेशनल टी ट्वेंटी कप में बलूचिस्तान टीम के लिए भी खेले थे।
नेक्स्ट अपडेट देखते हैं, पुर्तगाल grand prix formula one race 2020 किसने जीता है? ब्रिटिश ड्राइवर लुइस हैमिल्टन ने, और ये उनकी जो है बानवीं जीत है। Next update, Christian Coleman. America के 100 मीटर के विश्व चैंपियन धावक क्रिस्टियन कॉलमैन पर डोपिंग नियंत्रण से जुड़े नियमों का उल्लंघन करने के लिए दो वर्ष का प्रतिबंध लगा दिया गया। इस प्रतिबंध के कारण वे अगले वर्ष होने वाले टोक्यो ओलंपिक में भाग नहीं ले पाएंगे। नेक्स्ट अपडेट देखते हैं, क्रिकेट क्रिकेट बोर्ड के सभी सदस्यों ने इस्तीफा दिया। कहाँ के? दक्षिण अफ्रीका के। दक्षिण अफ्रीका के क्रिकेट बोर्ड के सभी दस सदस्यों ने इस्तीफा दे दिया है। ये इस्तीफा दक्षिण अफ्रीकी सरकार और क्रिकेट दक्षिण अफ्रीका के बीच क्रिकेट बोर्ड के मामले में लंबे समय से चल रही जांच के कारण हो रहा है। आगे बढ़ते हैं, टी ट्वेंटी में एक हज़ार छक्के लगाने वाले दुनिया के पहले क्रिकेटर कौन बन गए हैं? तो किंग्स इलेवन पंजाब के लिए आईपीएल में खेलने वाले वेस्टइंडीज़ के खिलाड़ी इकतालीस वर्षीय क्रिस गेल ने राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ इस उपलब्धि को प्राप्त किया। अब तक इस फॉर्मेट में उनके नाम एक हज़ार एक छक्के हैं। उन्होंने इस उपलब्धि को 410 मैचों में प्राप्त किया है। नेक्स्ट अपडेट देखते हैं, फ्रेंच मुक्केबाजी टूर्नामेंट। फ्रेंच मुक्केबाजी टूर्नामेंट में भारत के तीन मुक्केबाजों ने स्वर्ण पदक प्राप्त किए हैं। विश्व चैंपियनशिप के रजत पदक विजेता अमित पंघाल और संजीत ने कोरोना वायरस महामारी के बाद पहली प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक प्राप्त किया है। सैन वॉटसन, ऑस्ट्रेलिया के सैन वॉटसन ने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास ले लिया है। आईपीएल में अपनी टीम चेन्नई सुपर किंग्स के बाहर होने के बाद प्रतिस्पर्धी क्रिकेट से संन्यास लेने की उन्होंने घोषणा की है और वैसे वो 2016 में ही इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास ले चुके थे। महिला टी ट्वेंटी चैलेंज का स्पॉन्सर किसको बनाया गया है? तो भारतीय क्रिकेट बोर्ड ने जियो को महिला टी ट्वेंटी चैलेंज का स्पॉन्सर नियुक्त किया है। नेक्स्ट अपडेट देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी आईसीसी की बल्लेबाजों की रैंकिंग जारी हुई है और इसमें जो है भारत के विराट कोहली ने आठ सौ इकहत्तर रेटिंग पॉइंट प्राप्त किए हैं और रोहित शर्मा ने 855 प्राप्त करके पहले और दूसरे स्थान पर ये दोनों रहे हैं। तो विराट कोहली पहले स्थान पे है और रोहित शर्मा जो है दूसरे स्थान पर हैं। नेक्स्ट अपडेट देखते हैं, मॉर्लेन सैमुअल्स। वेस्टइंडीज के मध्य क्रम के बल्ला बल्लेबाज मॉर्लेन सैमुअल्स ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास ले लिया है। अगला अपडेट, 1000 मैच जीतने वाली क्लब में शामिल हुए खिलाड़ी कौन से हैं? तो 20 बार के ग्रैंड स्लैम विजेता स्पेन के राफेल नडाल 1000 मैच जीतने वाले क्लब में अब शामिल हो गए हैं। नडाल ने यह मुकाम पेरिस मास्टर में फेलिसियानो लोपेज को मात देकर हासिल किया।
पेरिस मास्टर 2020 का खिताब किसने जीता है? तो रूस के डेनियल मेडवेडेव ने बैडमिंटन में पेरिस मास्टर 2020 खिताब जीत लिया है। अगला अपडेट इंडियन प्रीमियर लीग यानी आईपीएल का खिताब। तो आप सभी लोग जानते हैं मुंबई इंडियंस ने पहली बार फाइनल खेल रही दिल्ली की कैपिटल्स, दिल्ली कैपिटल्स को पाँच विकेट से हराकर पांचवी बार ये खिताब जीत लिया है। ये आप आईपीएल का भारत में तेरहवां संस्करण था और किंग्स इलेवन पंजाब के कप्तान केएल राहुल ने आईपीएल 2020 के सबसे ज़्यादा रन बनाने के लिए ऑरेंज कप हासिल किया। उन्होंने 14 मैचों में पचपन दशमलव आठ तीन की शानदार औसत से 670 रन बनाए थे। तो आईपीएल से कोई भी क्वेश्चन आ सकता है। आईपीएल 2020 के अंत में कुल 30 विकेट लेकर आज दिल्ली कैपिटल के कगिसो रबाडा ने लिस्ट में टॉप पर रहकर पर्पल कैप जीता। रोहित शर्मा को आईपीएल 2020 के फाइनल मैच में game changer of the match चुना गया। ट्रेंट बाउल्ट ने आईपीएल 2020 के फाइनल में प्लेयर ऑफ द मैच का खिताब जीता और game changer of the whole season कौन बने हैं? केएल राहुल। आगे चलते हैं। क्रिकेट बोर्ड में पहली महिला निदेशक की नियुक्ति हुई है। तो पाकिस्तान के क्रिकेट बोर्ड में पहली महिला निदेशक की नियुक्ति हुई है। मानव संसाधन कार्यकारी आलिया जफ़र पीसीबी के चार नए निदेशकों में से शामिल हैं। नेक्स्ट अपडेट देखते हैं। महिला टी ट्वेंटी चैलेंज टूर्नामेंट का खिताब, जिसको हम महिला आईपीएल के नाम से जानते हैं, किसने जीता है? तो शारजहां में आयोजित महिला टी ट्वेंटी चैलेंज टूर्नामेंट का खिताब ट्रेल ब्लेजर्स ने जीता है। ये खिताब ट्रेल ब्लेजर्स ने सुपरनोवाज को 16 रन से हराकर जीता है। नेक्स्ट अपडेट, सुदीप त्यागी। भारतीय क्रिकेट के तेज गेंदबाज सुदीप त्यागी ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से अभी हाल ही में संन्यास की घोषणा कर दी है। उन्होंने भारत के लिए चार वनडे और एक टी ट्वेंटी मैच खेला था। नेक्स्ट अपडेट, फीफा अंडर 17 महिला फुटबॉल वर्ल्ड कप 2022। तो इसका आयोजन लगातार चेंज हो रहा है, बदल रहा है। फीफा अंडर 17 महिला फुटबॉल विश्व कप 2022 में भारत में आयोजित किया जाएगा और कोरोना महामारी के कारण इसको रद्द कर दिया गया था। इस प्रकार भारत में 2021 में होने आयोजित होने वाले अंडर 20 महिला विश्व कप को रद्द कर दिया गया था, जिसकी मेजबानी 2022 में अब कौन करेगा? कोस्टा रिका करेगा। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड का आधिकारिक किट स्पॉन्सर कौन है? तो किट स्पॉन्सर बनाया गया है मोबाइल प्रीमियम लीग स्पोर्ट्स होगा। मोबाइल प्रीमियम लीग भारत में स्थित ई स्पोर्ट्स प्लेटफॉर्म है। एमपीएल स्पोर्ट्स ने नवंबर 2020 से दिसंबर 2023 तक तीन साल के लिए समझौता किया है। आगे देखते हैं 2020 आईटीटीएफ महिला विश्व कप टे, टेबल टेनिस खिताब। तो टेबल टेनिस की नंबर एक खिलाड़ी चीन की चेन मेंग ने 2020 ITTF महिला वर्ल्ड कप खिताब जीत लिया है। नेक्स्ट अपडेट, महिला टी ट्वेंटी विश्व कप प्रतियोगिता 2020 का आयोजन कहाँ पर होगा? इस तरह के प्रश्न प्राय पूछे जाते हैं। तो इसका आयोजन दक्षिण अफ्रीका में किया जाएगा, जिसे हाल ही में आईसीसी ने तीन महीने के लिए आगे बढ़ा दिया है। विश्व कप का आयोजन नवंबर 2022 में होना था, लेकिन अब ये 9 से 26 फरवरी 2023 के मध्य होगा। अब यानी ये हो जाएगा 2023 में। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले सेगमेंट में। नमस्कार, धन्यवाद।